नमस्ते पेरेंट्स, मैं Madhumita Saha, welcome back to my channel. आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी लेके आई हूँ जो है लॉजिकल थिंकिंग के ऊपर। आप कैसे कुछ एक्टिविटी और टॉय के माध्यम से बच्चों को घर में ही लॉजिकल स्किल को डेवलप कर सकोगे वो ही शेयर करूँगी। ये सारा एक्टिविटी क्रिस थेरेपी सेंटर में करता था और घर में ये सारा टॉय मैं खरीद के रखी हूँ उसको एक्टिविटी कराने के लिए। अगर आप ये सारा टॉय घर में ख़रीद लो तो बच्चों को इजीली घर में आप एक्टिविटी करा सकते हो और बच्चे की ब्रेन डेवलपमेंट में आप हेल्प कर सकते हो। अगर ये सारा एक्टिविटी आपको अच्छी लगे तो अपने बच्चों के साथ ज़रूर कराओ पेरेंट्स, और मेरे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। मैं इस टाइप की बहुत सारा एक्टिविटी एक एक करके आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। पेरेंट्स, आप कमेंट में ज़रूर बोलना आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए, इससे मुझे समझने में बहुत आसानी होगा, तो फिर मैं इस टाइप की वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी।
पेरेंट्स, बच्चे की लॉजिकल थिंकिंग इम्प्रूव करने के लिए आपको कुछ स्पेशल एजुकेशन की टॉय घर में ख़रीदना पड़ेगा। इससे आप इजीली घर में बच्चों के साथ एक्टिविटी करा सकते हो। इस टॉय से बच्चे की लॉजिकल थिंकिंग में बहुत इम्प्रूवमेंट आती है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट शेप से बच्चों को सोच के एक एक शेप्स को जिधर जिधर जो जो शेप्स करा है उधर उसको डालना पड़ेगा। इससे बच्चे की लॉजिकल थिंकिंग इम्प्रूव होती है और बच्चे की sitting tolerance भी बहुत इम्प्रूवमेंट आती है। ये सारा एक्टिविटी क्रिस्को थेरेपी सेंटर में कराया जाता था, इसलिए ये सारा टॉय भी मैंने खरीद ली उसको घर में ही प्रैक्टिस कराने के लिए। नेक्स्ट एक्टिविटी भी बहुत अच्छी ब्रेन डेवलपमेंट की एक्टिविटी है, जिस एक्टिविटी से बच्चे की थिंकिंग लॉजिकल स्किल इम्प्रूव होती है। ये बहुत ही अच्छी ब्रेन डेवलपमेंट टॉय है। ये सारा टॉय से क्रिस्को थेरेपी सेंटर में एक्टिविटी कराया जाता था और वही टॉय से मैं घर में ही कराती हूँ। तो पेरेंट्स, आप भी इजीली ऑनलाइन से इस टाइप की टॉय खरीद के बच्चों को एक्टिविटी करा सकते हो और बच्चों के घर में ही आप थेरेपी की क्लास इजीली ले सकते हो। इस एक्टिविटी के माध्यम से बच्चे की थिंकिंग लॉजिकल स्किल डेवलप होती है, बच्चे की फाइन मोटर स्किल डेवलप होती है, बच्चे की पेंसिल ग्रिप डेवलप होती है, बच्चे की कलर रिकॉग्नाइजेशन, बच्चे की शेप्स रिकॉग्नाइजेशन, सब कुछ इम्प्रूवमेंट होती है। ये सारा टॉय मैंने बहुत पहले खरीदी थी क्रिश को एक्टिविटी कराने के लिए, क्योंकि उसकी थेरेपी सेंटर में जो जो टॉय उसके लिए ख़रीदने के लिए बोलता था मैं वो ही टॉय खरीदी थी।
उसको एक्टिविटी कराने के लिए, क्योंकि थेरेपी सेंटर में तो एक दिन एक्टिविटी करता है और घर में हमको डेली ये सारा एक्टिविटी उसको प्रैक्टिस कराना पड़ता था। इसलिए ये सारा टॉय मैंने बहुत पहले खरीद ली थी और कभी-कभी अब उसको खेलने देती हूँ। जब भी वो फ्री टाइम मिलता है उसको मैं ये सारा टॉय से एक्टिविटी के लिए आप खेलने देती हूँ। उसके बाद ये जो टॉय है वो है वुडन पजल। ये बच्चे की ब्रेन डेवलपमेंट में बहुत हद तक इम्प्रूवमेंट आती है, क्योंकि बच्चों को आप जब बेसिक थेरेपी की क्लास लोगे तो पहले ही वुडन पजल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्रिश जब पहले पहले थेरेपी सेंटर में जाता था पहले ही उसका थेरेपिस्ट ने वुडन पजल से उसको एक्टिविटी स्टार्ट कराया था। तब उसका कोई लैंग्वेज और कोई स्पीच नहीं था, तब से ये एक्टिविटी क्रिश को स्टार्ट कराया था उसकी थेरेपिस्ट ने। उसके बाद ये सारा टॉय तो मैंने घर में ही खरीद के उसको कराती थी, डेली कराती थी। पहले पहले तो मैं दिन में 2-3 बार ये सारा एक्टिविटी कराती थी उसकी ब्रेन डेवलपमेंट के लिए। आप इस टाइप की वुडन पजल इजीली ऑनलाइन या फिर शॉप से खरीद सकते हो। मैंने जैसे क्रिश के लिए शेप्स का, फ्रूट का, ABCD 1 2 3 और ट्रांसपोर्ट का खरीदा था उसको एक्टिविटी घर में कराने के लिए। और जो बाकी सारा है वो थेरेपी सेंटर में क्रिश करता था और ये सारा मैं उसको घर में कराती थी, क्योंकि ऑल्टरनेट करके बहुत सारा एक्टिविटी होता है, हमको कराना पड़ता है। ये सारा वुडन पजल से बच्चे की इजीली लैंग्वेज आ जाती है और बच्चे शेप्स भी बोलना सीख जाता है, बच्चे कलर भी बोलना सीख जाता है। उसके बाद ये वुडन पजल है जो ABCD का है। क्रिश का जब कोई लैंग्वेज स्पीच नहीं था तब से मैं उसको ये सारा वुडन पजल कराती थी। और पेरेंट्स सच्ची ये वुडन पजल बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इस ABCD wooden puzzle से ही क्रिश का पहला वर्ड आया था जो वो बोलना सीखा था। पेरेंट्स अगर आप बच्चे की थेरेपी की क्लास घर में ही लेना चाहते हो तो आपको ये सारा टॉय ज़रूर ख़रीदना पड़ेगा। इससे बच्चे की हर एक स्किल डेवलप होती है और ब्रेन डेवलपमेंट होती है। इसलिए पेरेंट्स अगर हो सके तो आप ये सारा टॉय घर में ख़रीद के बच्चों को एक्टिविटी कराओ और बच्चों को फ्री टाइम नहीं देना है। ये टॉय कभी कराओ, कभी उस टॉय से बच्चों को एक्टिविटी कराओ, क्योंकि बच्चे की लॉजिकल थिंकिंग इम्प्रूव करने के लिए ये सारा एक्टिविटी क्रिश को भी कराया जाता था थेरेपी सेंटर में और आप घर में भी देख के आप करा सकते हो इजीली।
पेरेंट्स, उसके बाद जो एक्टिविटी है ये फ्रूट कटर की फ्रूट्स है, जो मैं क्रिश को पहले फ्रूट कटर से उसको एक्टिविटी कराती थी, जो बच्चे की फाइन मोटर स्किल, बच्चे की लॉजिकल थिंकिंग डेवलप के लिए बहुत ही अच्छी एक्टिविटी है। जब छोटा था, जब उसका फाइन मोटर स्किल डेवलप नहीं हुआ था, तब मैं उसको फ्रूट कटर की जो नाइफ होता है उससे ये सारा फ्रूट मैं उसको चॉपिंग कराती थी। उसके बाद में ये सारा फ्रूट को मैं डिफरेंट टाइप से भी उसको एक्टिविटी कराती थी। जैसे मैंने सारा फ्रूट को मैंने खोल के रख दिया है, क्रिश को मैंने बोला है मैचिंग करके उसको जॉइन करना है, उसको देख के मैच करके जॉइन करना हो रहा है। इससे बच्चे की लॉजिकल थिंकिंग बहुत डेवलपमेंट होती है। इसलिए पेरेंट्स, आप इस टाइप की एक्टिविटी इजीली बच्चों को घर में करा सकते हो इस टाइप की टॉय से, और इजीली खरीद के करा सकते हो। आप बच्चों को चॉपिंग करा सकते हो, आप बच्चों को मैचिंग करा सकते हो, आप बच्चों को फ्रूट या फिर वेजिटेबल उसको पहचाना सकते हो, बच्चों को क्वेश्चन कर सकते हो ये कौन सा कलर की है, या फिर टमाटो कौन सा कलर की होती है, या फिर कैबेज कौन सा कलर है, या फिर आप वो फ्रूट दे दो जो ग्रीन कलर का है। आप बहुत सारा एक्टिविटी इस टाइप की टॉय से आप बच्चों को करा सकते हो। और ये सारा टॉय ही स्पेशल एजुकेशन की टॉय है जो बच्चे की ब्रेन डेवलपमेंट के लिए होता है। और ये सारा टॉय से ही थेरेपी सेंटर में बच्चों को एक्टिविटी कराया जाता है। अगर आप ये सारा टॉय घर में खरीद के बच्चों को एक्टिविटी कराओ तो फिर बहुत ही अच्छा होता है, और बच्चे के ऊपर आप बहुत टाइम तक ये सारा टॉय से एक्टिविटी करा सकते हो घर में। और ये सारा एक्टिविटी से बच्चे की sitting tolerance भी इम्प्रूव होती है और बच्चे बहुत टाइम तक सिटिंग देता है। बच्चे की हाइपर एक्टिविटी रिड्यूस होता है, बच्चे बैड बिहेवियर कम करता है, बच्चे एक्टिविटी के अंदर रह जाता है।